कुलंबु में भारत श्री लंका ट्वेंटी रिंबीस मैच से पहले का समाए एस एल सरकार ने राष्ट्रव्यापिया पातकाल की घोशना की एक दिन के इंडी जिले में पुलिस और सेनिया भेजने के बाद और सांप्रदाइक दंगों को रोकने के लिए वहां कर्फ्यू लगाया गया मेथिल पाल सेरी सेना सरकार ने देश बर में दस दिवसिय अपातकाली इन स्थिती घोशित की है भारतिय क्रिकेट टीम को त्रिकोनिय निदास ट्रोफी के पहले माच में श्री लंका का सामना करने की उमीद है जो श्री लंका की सतर साल की आजादी का निशान है यह बांगलादेश को कलम्बो के प्रेमदस स्टेडियम मैं शाम साथ बजे राई एस्टी के लिए भी पेश करता है लेखन के समय भारत में बॉर्ड ओफ कांट्रोल बॉर्ड बी सी सी आई और नहीं श्री लंका क्रिकेट एसेल सी ने न तो स्थेती और धविश्य के भागय पर एक टिपढ़नी जारी की है और वास्तव में तक आपात्काल की स्थेती घोशित कर दी है एक सरकारी प्रवक्ता ने मंगलवार को कहा एक दिन बाद बॉधों और मुसल्मानों ने हिंद महासागर्द वीप के केंडी जिले में गिरफतार किया पिछले एक साल से श्री लंका में दो समदायों के बीच तनाव बढ़ रहा है जिसमें कुछ कठोर बॉध समुह मुसलिमों पर आरोप लगाते हैं कि लोग इसलाम में बदलने और बॉध पुरा टात्विक्स्थलों को बरबाद करने में मजबूर करते हैं कुछ बॉध राष्ट्रवादी ने भी बॉध म्यमार के मुसलिम रोहिंग्या शरन लेने वालों की श्री लंका में मौजूद्गी के खिलाफ विरोध किया है जहां बॉध राष्ट्रवाद भी बढ़ रहा है एक विशेश कैबिनेट की बैठक में देश के अन्य हिस्सों में सामप्रदाइक दंगों के प्रसार को रोकने के लिए दस दिनों के लिए अपात काली इंस्थिती घोशित करने का निरने लिया गया प्रवक्ता दयासरी जैसेकरा ने रायट को बताया उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्टिंग का जिक्र करते हुए कहा उन लोगों के खिलाफ कड़ी कारवाई करने का भी निरने लिया गया है जो फेस्बुक के माध्यम से हिंसा भड़काने वाले हैं